कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, बाइनेंस के नए सीईओ, उसकी तस्वीर आपके सामने है और इसका नेम है रिचार्ड टेंग।
Today, I have the very distinct pleasure to showcase and give you an exclusive first look at our latest innovation, the Binance Web3 Wallet.
तो अब आप कहोगे कि पुराने जो सीईओ थे सीजी कहाँ पे गए और क्यों नया सीईओ यहाँ पर रखना पड़ा है, उसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। और मार्केट के अंदर देखिए, खासकर बाइनेंस का नेटिव टोकन बीएनबी के अंदर इतनी ज़्यादा वोलेटिलिटी क्यों देखने को मिली, इतना बड़ा डंप बीएनबी के कॉइन के अंदर क्यों देखने को मिला, डिटेल में बात करते हैं।
तो बाइनेंस
के अंदर पहले सीजी मतलब कि चैंपिंग जाओ पहले सीईओ थे, अब इसको सीईओ का पद क्यों छोड़ना पड़ा है, अमेरिका के प्रेशर की वजह। मंगलवार के दिन अमेरिका ने सीजी को दोषी ठहराया है उस बात के ऊपर कि अमेरिका के अंदर बाइनेंस की मदद से ये जो बंदा सीजी है वो मनी लॉन्ड्रिंग करता था, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, गलत तरीके से पैसा की हेर फेर Crypto के अंदर करता था। तो जैसे इसको दोषी ठहराया गया, इसने कानून का उल्लंघन किया, उसके बाद तुरंत इसको बाइनेंस सीईओ का जो पद था उसको छोड़ना पड़ा, क्योंकि इसके ऊपर हो गया केस। केस होने के बाद ये सीईओ पद के ऊपर नहीं रह सकते हैं, इसलिए नए सीईओ यहाँ पर रखे गए हैं। अब प्रॉब्लम भी इसीलिए आया है बीएनबी के अंदर, बिटकॉइन के अंदर। जैसे यहाँ पर अमेरिका ने कहा कि इसका दोष है, इसने मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह किया है, तो एक आर्टिकल के मुताबिक इसने स्वीकार कर लिया है, इसने जिम्मेदारी भी ले ली है सीजी ने कि मुझसे गलती हो गई है, और साथ ही साथ उसने जो फाइन लगा है उसके ऊपर तकरीबन तकरीबन यहाँ पर कहा जा रहा है कि पाँच करोड़ डॉलर व्यक्तिगत रूप से उसको भरना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पर जेल की भी बात होती है कि इसको दस से अठारह महीने की जेल भी हो सकती है सीजी को, साथ ही साथ इसको फाइन भी पे करना पड़ेगा क्योंकि इसने मनी लॉन्ड्रिंग किया है और बड़ा शख्स था, और इसके ऊपर जो फाइन वगैरह लगेगा वो भी बड़ा लगेगा क्योंकि जो फंडिंग ट्रांसफ़र वगैरह हुआ था वो भी एक बड़ी अमाउंट के अंदर हुआ था। अब इतना ही नहीं, अब यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि इसका जो बिजनेस हो रहा था अमेरिका के अंदर अनलाइसेंस मनी ट्रांसमिटिंग के बारे में बताया गया है, साथ ही साथ मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में बताया है कि इंटरनेशनल जो उसने उल्लंघन किया है, international emergency economic power act है उसका भी उल्लंघन किया है, और अब इसको चार्ज वगैरह लगेंगे क्योंकि अब एक क्रिमिनल के अंदर आ चुके हैं, यहाँ पर ये बताया जा रहा है। साथ ही साथ यूएस गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है, बाइनेंस से, बाइनेंस जो ऑपरेशन है उससे बैन किया है, इसलिए नया सीईओ को हायर करना पड़ा है क्योंकि इसके ऊपर बैन लग जाएगा तो फिर तुरंत नया सीईओ को रखना पड़ेगा। उसी के साथ साथ अमेरिका के अंदर ये सभी चीज़ें हुई तो यूजर्स ने बाइनेंस में डर के मारे कुछ फंड्स को विड्रॉ भी किया है। 1.3 बिलियन डॉलर की बात हो रही है कि इतना फंड से इमीडिएटली विड्रॉ होना स्टार्ट हो गया है। अब और ये जो फाइन लगाया है उसके ऊपर बाइनेंस एग्री भी हो चुका है कि वो 4.3 बिलियन डॉलर का सेटल है वो करेगा। तो ये असलियत में मामला है। फिलहाल ये ब्लैक स्वान इवेंट कह सकते हैं, हमें पता भी नहीं होता है, उम्मीदें भी नहीं होती है। वही टाइम पे आपको बताया गया था पहले कि अभी इतना ज़्यादा फोमो है, कहीं भी कभी भी कोई भी बहाना आ सकता है और वही बहाना के ऊपर मार्केट के अंदर करेक्शन आ सकता है। तो आपने देखा बीएनबी के अंदर क्या हुआ, बीएनबी 270 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा था, वहाँ तक पंप किया, जैसी इतनी सारी न्यूज़ आ गई बीएनबी को पिछाड़ दिया, धड़ाम से 230 डॉलर के ऊपर लाया गया। एक बड़ी Cryptocurrency थी जो कि एक बड़ी मार्केट कैप भी थी और नीचे लाया गया इस प्रोजेक्ट को। तो कुछ लोग थे, कुछ गलत गलत बोलते थे, कमेंट डालते थे। अब देख लीजिएगा, फोमो के चक्कर में कभी नहीं आना है, कभी भी कहीं भी कोई भी न्यूज़ आ सकता है, एक Crypto मार्केट है। ये है बीएनबी का चार्ट, फिलहाल प्राइस चल रहा है 235 डॉलर। कल के दिन बीएनबी का जो प्राइस चला गया था, कल के दिन ये पहुंच गया था 271 डॉलर। काफ़ी सारे लोगों ने लॉन्ग किए होंगे, काफ़ी सारे लोगों को पहले लगा होगा कि काफ़ी ऊपर जाने वाला है, वहीं पे एक न्यूज़ आ जाता है और धड़ाम से बीएनबी गिर जाता है, 224 डॉलर तक गिर जाता है। इमीडिएटली इतना बड़ा करेक्शन क्यों आया? क्योंकि वही टाइम पे सीजी को दोषी ठहराया गया, साथ ही साथ मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में भी आया न्यूज़, सीजी को दोषी ठहराया गया, साथ ही साथ उसको सीईओ पद से बैन किया गया। तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि सीजी का एक बहुत बड़ा नेम था, सीजी के ट्वीट के ऊपर भी काफ़ी सारा मार्केट चलता था। बट अब इसमें हकीकत क्या हो सकता है, अभी तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था और ऑटोमेटिकली ऐसे क्यों हो गया? तो काफ़ी बार मार्केट को गिराने के लिए भी जानबूझ के न्यूज़ लाए जाते हैं। सिंपल सी बात है कि Crypto मार्केट के अंदर जब फोमो वगैरह बढ़ जाता है तो बीच-बीच में ऐसी गेम तो बजते रहेंगे। हर बार मार्केट के अंदर ऐसा हुआ है कि जब फियर होता है वहाँ पे भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव हो जाता है और जब फोमो होता है वहाँ पर कुछ ना कुछ नेगेटिव न्यूज़ आ जाता है। जब हद से बाहर फोमो जाता है वहीं की बात है और हद से ज़्यादा जब फियर जाता है वहीं की बात है। तो हमें फोमो में फंसना नहीं है, फियर में डरना नहीं है, एक बात का याद रखना है। फिलहाल के लिए हम बीएनबी के अंदर बात करेंगे तो बीएनबी में हमें अभी हमें कुछ वेट करना चाहिए, मतलब कि स्पॉट के अंदर धीरे-धीरे एंट्री बना सकते हैं, क्योंकि पहले के कंपैरिजन में देखें 270 तक गया था और अभी 235 चल रहा है। तो पहले के कंपैरिजन में यहाँ पर बीएनबी है कुछ सस्ता है, बट नेक्स्ट वाला जो सपोर्ट बन रहा है अभी के लिए सपोर्ट है 221 डॉलर। अभी ऐसे ही मामला आगे चलता है तो नेक्स्ट सपोर्ट तक ये मार्केट अगेन जा सकती है, जो कि ये 200 डॉलर के आसपास का जोन बनता है और स्पॉट बाइंग के लिए बीएनबी वहाँ पे भी उठा सकते हैं। नेक्स्ट हम बीटीसी की बात करेंगे तो बीटीसी के अंदर उतना बड़ा इंपैक्ट नहीं आया है जितना कि बीएनबी में आया है। तो बीटीसी का प्राइस चल रहा है 36,468 डॉलर। कल के दिन जब बीएनबी के न्यूज़ आए थे, बीएनबी गिरा, उसकी वजह से बीटीसी के अंदर भी गिरावट आ गई, 35,600 डॉलर के ऊपर आ गया था। आज एक नया कैंडल बन रहा है, थोड़ा यहाँ पे इंतजार कर सकते हैं, बट प्रीवियस टाइम जो एनालिसिस किए थे अगेन एक बार एनालिसिस ठीक हो गया, मतलब कि आपने यहाँ कहीं से शॉर्ट किया होगा, उम्मीद करता हूँ थर्टी एट थाउजेंड डॉलर के आसपास से एक ही कैंडल लग गया और दो हज़ार डॉलर का करेक्शन लग गया, तो मस्त वाला प्रॉफिट बना होगा। अगर आपने एवरेज भी किया है तो ये वाला प्रॉफिट आपने कमाया होगा, क्योंकि ये रेंज भी आप देखिए ग्रीन लाइन के आसपास आ गया तो वहाँ पे स्केल्प टाइप का आप क्लोज कर सकते हैं। तो बीटीसी के अंदर देखेंगे तो टेक्निकली देखें अपने हिसाब से ठीक ठाक चल रहा है, जो कि प्रीवियस टाइम एनालिसिस किया था। पहले ये वाला शॉर्ट किया, फिर ये वाला शॉर्ट किया, फिर ये वाला शॉर्ट किया, फिर ये वाला शॉर्ट किया, चार बार ट्रेड ठीक ठाक किए, जो कि आप वीडियो देख रहे हैं। और अगेन भी बता रहा हूँ, अगेन अगर इसी के आसपास कहीं मार्केट गिर दिखती है, छत्तीस पाँच सौ से शुरू हो सकते हैं short selling. Again to again आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं, बट पार्ट में लेना है, एक साथ नहीं घुसना है, क्योंकि मुझे लगता है तब तक एक करेक्शन थोड़ा बड़ा बनेगा। अभी भी यहाँ पर हम इंतजार कर रहे हैं ये वाला करेक्शन बनने के चांसेस है, जो कि बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास का एरिया, तैंतीस एंड बत्तीस के आसपास आने के चांसेस लगते हैं मार्केट में। पहले से जब से ये रेंज में जाना स्टार्ट हुआ है, ये रेंज जब से बना है तब से आपको एक ही बात बताई जा रही है कि ये लेवल यहाँ पे हंट होना चाहिए, बट टाइम थोड़ा लग सकता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन अपडेट पसंद आया होगा। बाकी जो लोग एक्सचेंज के बारे में पूछना चाहते हैं कि क्या बाइनेंस में फंड रखना चाहिए, क्या सेफ है नहीं है, सीजी तो निकल गया है सीईओ पद के ऊपर से, तो मैं कहना चाहूँगा कोई भी एक्सचेंज हो, चाहे उसके ऊपर केस हो या ना हो, एक एक्सचेंज में फंड कभी भी नहीं रखना है। मैक्सिमम एक्सचेंज का यूज़ करना है। मैं इस बार एक काम करता हूँ, सभी के सभी जो बड़े बड़े एक्सचेंजेस है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करता हूँ, सभी एक्सचेंज में रजिस्टर कीजिए और सभी एक्सचेंज के अंदर फंड्स को डिवाइड कर दीजिए। उससे थोड़ा और सेफ साइड जाना है तो आप प्राइवेट वॉलेट का यूज़ कर सकते हैं, मेटामास्क, ट्रस्ट वॉलेट, बिटकीप एक्सेट्रा। और उससे भी ज़्यादा सेफ जाना है तो हार्डवेयर वॉलेट आप खरीद सकते हैं, अगर ज़्यादा फंड से तो और ज़्यादा आप सेफ जा सकते हैं। बट वॉलेट के अंदर ऐसा होता है कि की ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। सेफ आप तब तक हैं जब तक आप की को अच्छे से संभालते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।